हेलो जी, गुड मॉर्निंग, जय राम जी की नमस्कार। कैसे हैं आप सब? और मैं Renu एक नए वीडियो में वेलकम करती हूँ आप सबका। वीडियो स्टार्ट हुआ है सुबह सुबह चार साढ़े चार बजे से। मैं लगा रही हूँ छत पर झाड़ू और ये इस टाइम पर मैंने आज पता है छत का ठेका उठाया, मतलब कि छत पर झाड़ू लगाए तीन चार दिन हो गए थे, तो मैंने पूरी छत पर झाड़ू लगाने का सोचा था। तो ये मैं पूरी छत पर झाड़ू लगाने के बाद में चार बजे मेरा होता ही है कि मैं उठ जाती हूँ, तो पूरी छत पे झाड़ू लगाने के बाद में फाइनली मैं यहाँ चूल्हे के पास पहुँची हूँ। अब इधर की राख निकाल के और इधर आँच जलानी है। आँच जलाकर इस पर गर्म पानी रख दूँगी। गर्म पानी धीरे धीरे गर्म होता रहेगा और मैं मेरा जैसे कि एक्स्ट्रा काम होता है, जैसे नीचे का है बेसमेंट का, वो काम करूँगी, बच्चों के खाना बनाने की तैयारी करूँगी और बच्चे स्कूल जाएंगे ना, तो यहाँ पर देखिए मैंने नीचे का सारा काम फिनिश करने के बाद में मैं आ गई हूँ छत पे। और तकरीबन सात बजे का टाइम है, बच्चे जाएंगे पौने आठ बजे, तो अब मेरे को खाना बनाना है। उसके लिए मैंने आलू बॉईल किए थे, नीचे गैस पर ही कर लिए थे, ऊपर पानी गर्म हो रहा था ना, तो यहाँ पर मैंने आलू के पराठे टिफ़िन के लिए इनके लिए तैयार करने हैं, वो कर रही हूँ। और नाश्ते में खा कर जाएंगे ना, वो तैयारी कर रही हूँ साथ साथ। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ, आपके बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि दीदी आप है ना अपनी बगीची दिख कि सारे फ्लावर्स खिलने के बाद में कैसा कुछ लुक आ रहा है, कैसा कुछ लगता है, वो सब दिखाओ। तो मैंने फिर नैनी को बोला, तो नैनी ने ये क्लिप शूट की, तो मैंने इसमें ऐड कर दी और मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो है ना थोड़े थोड़े फूल तो खिल गए हैं, लेकिन जो ये गेंदे के फूल है ना पूरे नहीं खिले हैं। पूरे खिल जाएंगे ना, मतलब हर एक प्लांट पर फूल आ जाएंगे ना, तब इसका लुक बहुत ही खतरनाक वाला होगा, मतलब बहुत ही अच्छा वाला होगा। खतरनाक हमारी जैसे लैंग्वेज है हरियाणवी, उसके बीच बीच में वर्ड बोल देते हैं हम लोग। तो ये देखिए फ्लावर इसके जो है ना ये काफ़ी मोटे फ्लावर हैं, मतलब मैं इसका बीज रखने वाली हूँ, आगे भी काम आएंगे। और मतलब बहुत ही खूबसूरत सा लुक देती है। ज़्यादातर फूलों में फूल आ चुके हैं, ज़्यादातर प्लांट्स में। यहाँ पर गुड़हल में भी फूल आ चुके हैं। और एक कमेंट आया था कि दीदी हमारे छोटे पौधे हैं, मोगरे का है उस पर नहीं आ रहे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे छोटे छोटे जो प्लांट है ना उनमें भी फूल आ गए हैं। मतलब मुझे नहीं लगता था कि इतने छोटे प्लांट पर फूल आ जाते हैं, लेकिन मोगरे के भी बहुत छोटे प्लांट पर फूल आ चुके हैं। और ज़्यादातर जितने भी मैंने फ्लावर्स के लगाए थे ना इस सीज़न में सब पर फूल आ गए और काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है ये। और अभी जो है ना नैनी जो है ना वो अंदर जा रही है, अंदर का थोड़ा सा लुक आप लोगों को दिखा रही है कि कौन क्या कर रहा है। अभी मैं इन दोनों को खाना खिलाऊंगी, स्कूल में जाने के लिए रेडी करूंगी। तो आप देख सकते हैं बच्चे दोनों खाना खा रहे हैं। मैंने इनका जो टिफ़िन का था वो और इनको खाना था वही बनाया है, बाकी मैंने अभी के लिए छोड़ दिया है। मैं ये सब बनाऊंगी बाद में, क्योंकि मुझे पहले इनको स्कूल भेजना ज़रूरी है, इनका कोई चीज़ रह ना जाए। क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि अगर बच्चों को माँ ध्यान ना देना तो उनका कुछ ना कुछ सामान रह ही जाता है। तो यहाँ पर यही सोच करके मैंने बाद में ये सोचा है कि मैं थोड़ी देर बाद इनका वो करूँगी, क्या बोलते हैं, खाना बनाने का बाकी का जो काम है ना वो बाद में करूँगी। और हाँ, मैं भूल गई थी, मैंने बच्चों को नहलाया नहीं है, मैंने पानी अब डाला है। पहले मैंने बिना नहलाए इनको खाना खिला दिया, क्योंकि ऊपर जब गरम गरम बन रहा था ना तो शिवांश ने बोला था कि मम्मी मेरे को पहले खाना डाल दो, मैं बाद में नहाऊँगा। तो मैंने उसका डाल दिया, फिर वो दोनों ही खाने लग गए। और यहाँ पर जब तक वो खाना खाएंगे ना, अब तब थोड़ी देर के लिए ना मौसम बहुत ही खूबसूरत सा है, हम दोनों अपने प्लांट्स को देख रहे हैं और ये रोज़ का काम होता है, काफ़ी अच्छा लगता है ऐसे देखना।
तो जी सुबह सुबह का टाइम है, सात बजकर दस मिनट हो चुके हैं और आठ बजे बच्चे मतलब पौने आठ बजे निकल जाते हैं। तो अभी मैं उनको बिना नहलाई धुलाई आज खाना खिला रही हूँ, क्योंकि गरम गरम बन रहे थे। मैं सोचा पहले खिला देते हैं। अभी लेने आई हूँ स्कूल ड्रेस, मैं तैयार कर देती हूँ उनको और फिर वो निकल लेंगे। बस स्कूल ड्रेस तो क्या, अभी स्कूल ड्रेस विंटर्स की आई नहीं है, ठंडी का मौसम आ गया तो जो है घर पे घर वाले पहना के भेजूंगी। और नीचे का पूरा हो चुका है, बस पोछा बचा है। नीचे मैं साफ सफाई करके जा चुकी थी, पोछा पोछा लगाना छोड़ा था, पोछा बाद में लगाऊंगी, यही सोच के छोड़ दिया कि बाद में लगाएंगे, पहले बच्चों को फ्री करते हैं। तो चलते हैं ऊपर और बच्चों को नहलाते हैं। और ये चप्पल जो है ना रेड कलर की, ये अंदर पहनने के लिए मंगवाई थी, नैनी की है। तो अब बच्चों को मैं भेज चुकी हूँ स्कूल और अभी करूँगी मैं पहले बर्तन साफ़, क्योंकि बर्तन बहुत सारे हो चुके हैं, खाना बनाने के भी हैं, दूध वगैरह गर्म करने के भी हैं, और पानी भरा जाएगा तो बड़े बर्तन भी हैं। और कुछ बर्तन मैंने एक्स्ट्रा निकाले हैं जो कि धोने के हो रखे थे, जैसे कि ऑयल पॉट है, ये सब निकाल लिया मैंने। तो ये सब धोने के बाद में फिर मैं रोटियां सेकूंगी चूल्हे पर ही, तब तक और गर्म पानी हो जाएगा, वो गर्म पानी साइड में रख के मैं चूल्हे पर रोटियां सेक लूँगी और उसके बाद में फिर मैं फटाफट नहाने जाऊँगी, क्योंकि ये जो दिन है ना, ये है अहोई अष्टमी वाला दिन। ये मेरे व्लॉग जो है काफ़ी लेट आ रहे हैं आप लोगों के पास में, अहोई अष्टमी के दो दिन बाद में आप लोगों के पास ये व्लॉग पहुँचेगा। मैं सोच भी रही थी कि काफ़ी लेट हो गया, लेकिन क्या करूँ, शेड्यूल ही ऐसा हो रखा है, गाँव गए ना उस टाइम पर व्लॉग एक्स्ट्रा हो गए थे तो फिर टाइम पर अपलोड नहीं हो पाए, और जिसके कारण मुझे फिर ये थोड़ा सा लेट करना पड़ रहा है। और यहाँ पर मैंने जब तक के लिए दूध गर्म रख दिया है, दूध गर्म हो जाएगा मेरा और मैं तब तक नहा कर आ जाऊँगी।
अब ठीक है, तुम ये पहन ले लो।
हैं?
यही पहनना चाहिए भाई माने तो मैं तो जैसे एक मिनट एक मिनट, जैसे अपन लड़ाई कर रहे थे दोनों, मैं समझा रहा था कि मेरी चालीस साल गुजर गई,
अरे यार।
हाँ।
ठीक है, ऐसे ही इसको बोलते हुए मेरी ग्यारह साल गुजर गई।
हेलो जी, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? और दोपहर में मिल रहे हैं हम लोग, दोपहर के बज गए बारह और अब करनी है अहोई माता की कथा। आज अहोई अष्टमी का व्रत है ना, तो वो कथा करनी है। और आज मैंने थोड़ा गेटअप चेंज किया है, फुल लुक तो मैं आपको थोड़ी देर बाद दिखाऊंगी। मैंने पोमचा ओढ़ा है और पोमचे देखो ये होता है पोमचा, पोमचे के साथ में मैंने,
ये यही कथा है।
हाँ यही है, तो पोमचे के साथ में मैंने वो राजपूती पोशाक जो होती है उसका लहंगा पहन लिया, ब्लाउज पहन लिया जो अभी सिलवाया था। तो कैसी लग रही है ड्रेस, मैं खड़ी होकर पूरा लुक दिखाती हूँ आपको थोड़ी देर में। पहले कथा कर लेते हैं, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। सुबह से आज का वीडियो शुरू किया था हमने, काम वाम सारा फिनिश करने के बाद में। और ये वाली जो होती है ना कथा, ये दोपहर के बाद ही सुनते हैं, तो फिर मैंने सोचा चलो अब सुनते हैं इसको। और हमारे ये बामण सुनाएगा।
तो जी बाय टाइटल आप लोग सोच रहे होंगे कि दीदी ने ये कैसा टाइटल डाला है। तो देखिए ये जो व्लॉग मेरे लेट हो गए, लेकिन शर्मा जी के व्लॉग में मेरा ये लुक दिख चुका है। तो कुछ कमेंट्स आए थे, मैं उनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ उन कमेंट्स की, मैं उनमें कुछ गलत नहीं कह रही हूँ, लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, देखो ये जो पहनावा है ना, शायद आपने पहली बार देखा होगा, लेकिन हरियाणा में जो अहिरवाल क्षेत्र होता है ना, वहाँ पर ये कपड़े पहने जाते हैं और इसी लुक में पहने जाते हैं। सेम मैंने पहना है ऐसे। कुछ कमेंट ऐसे भी आए थे कि हाँ दीदी हमारा पहनावा ये है, तो आप लोग कह रहे थे कि थोड़ा सा गंदा लगता है, लेकिन जब वहाँ पहने जाते हैं तो उनको देखकर मैंने भी ट्राई कर लिया। और ये जो ना कि अश्लीलता वाली बात जो मैं बता रही हूँ ना, तो देखिए इसमें अश्लीलता नहीं है, आप लोग खुद सोच कर देखिए, वो अपने अपने सोचने का नज़रिया होता है कि हम लोग जब लाचा पहनते हैं, बहुत सारे लोग जैसे लाचे में एक शोल्डर के ऊपर वो लेते हैं, क्या बोलते हैं, चुन्नी, तो उसमें भी सेम ऐसा ही लुक आता है। लाचे में ब्लाउज होता है, पेट भी थोड़ा शो होता है, और हम लेडीजों की जो साड़ी पहनते हैं उसमें भी पेट दिखता है।
लो जी शाम होगी और शाम का बज गया छः और मैंने बनानी है आलू की सब्जी और रोटी। बाजरा की रोटी बनाऊँगी, आलू की सब्जी बनाऊँगी। <laughs> ठीक है। और मेरे पैर पैर में दर्द आ रहे।
नहीं बाजरा की सब्ज़ी बना लो आलू की रोटी बना लो। काम।
बाजरा की सब्जी थम बना दो, आलू की रोटी मैं बना दूँगी।
हम्म।
कोई दिक्कत नहीं है तो बाजरे की कड्डी भी बनती है सब्ज़ी है वो।
सही बात है।
इसमें दिक्कत क्या है?
दोनों एक डोल का है।
बिल्कुल सही है।
ये मैंने नू बोला बोला आलू की सब्जी मैं बना दूँगा, नीचे गया मैंने मेरे कने। मैं बोला ठीक से मैं ले आऊँ आलू, मैं ले के ऊपर धर दिया। अरे मेरे मटा उठने का नाम नहीं हो रहा सी, देख लो।
यार अच्छी बात करो आप एक बार भी बताई।
नीरू बताए, मैं क्या बार बताई, झूठ बोला तो दोनों वक्त मिल रही है, भगवान देखा है, सच बताए मैं क्या बार ला मार दिया।
भी बड़े बोलिया तो मामी।
ऐसे तो आप भी कुछ काम करते रहो फ़ोन में लग गया रहो तो मैं चाहे सारा दिन बाहर गाल गाल मर जाओ कौन नहीं सुना आदमी ने।
फोन में मैं अया को लागू जे थे लागू हो।
कहीं भी लाग रहा आप कन।
हाँ अया मैं सुनू बीच में, नहीं दो टाबर अया कौन पड़ जाता।
अरे अरे बा अरे अरे भगवान कदे प्रेम से बोलिया करा के कह देती सियाना सब्ज़ी काट दियो आलू की। ते कह रहा ना
मैंने शुरू में बोली ना, मैं बहुत प्रेम हूँ बोली।
झूठ मना देख तू अब यह बात बोलने में भी यहाँ जाने बटका से भर रहा हो।
शुरू में इतना प्रेम हूँ बोली मैं।
ओहो
मैं बोली श्याना सब्जी काटने, सब्जी बना लो तुम।
ओहो हो बहुत प्रेम से बोल रहा देख देख तो देख तू प्रेम से बोल रही।
कह रहा फिर मैं को मैं बर्तन मांज लूँ इतने।
देख माना हरियाणा वाला निशाना देख इतना ही प्रेम आओ है।
देख तो ये नहीं प्रेम से की।
<laughs> मैं इतना प्रेम ही मत ज़्यादा प्रेम हूँ डायबिटीज़ हो जाए मैं
एक वो कहानी सुनड़ी को नहीं एक एक लो, एक छोरी एक आदमी के गई बोल बाबा तने एक बात बताऊँ गुस्सो तो नहीं करोगे बोलो कौन करूँ? ना भाई तू गुस्सो कर
वह इस फ़िल्म वाली स्टोरी बता रहे हो ना?
हाँ तो वह बात है।
<laughs> देख लो।
देख तू इतना प्रेम से आप ही गुस्सा आ जाएगा बात प्रेम से बोल ही खड़े।
अच्छा जी लो बनाओ रोटी सब्ज़ी सब्ज़ी। मैं सियाना सब्ज़ी बना लियो। तुमने कह रहे मैं सब्ज़ी बनाऊंगा।
ना और कि मन में होगा आवा सर तो यहाँ आ जानी तो क्या टक्कर ही मारेगी।
तो मैं आप लोगों को क्या कह रही थी कि हम लोग साड़ी पहनते हैं उसमें भी तो पेट दिखता है। मतलब कि आजकल जैसे कि कम कर दिया होगा इस पहनावे को पहनना, लेकिन बहुत सारे एरिया में अभी भी लहंगा ओढ़ना और ब्लाउज इस तरीके से पहना जाता है। और जिन लोगों ने देखा है ना, उन लोगों के लिए इस तरीके का ये जो पहनावा है ना, ये अश्लीलता नहीं दिखाएगा। उन लोगों को आदत हो चुकी है और आपने पहली बार देखा ना, इसलिए आप लोगों को लग रहा होगा। और बाकी जैसे कि अपनी अपनी चॉइस होती है यार। मेरे यहाँ पर जैसे शर्मा जी ने मेरे को बोला तो मैंने ट्राई कर लिया। मुझे, मैंने कभी भी मतलब इस तरीके का पहनावा नहीं पहना है, मुझे इस चीज़ का शौक़ भी नहीं है, लेकिन इनके कहने पर मैंने पहन लिया था। आगे से मैं ध्यान रखूँगी, अगर आप लोग कह रहे हो कि नहीं गंदा लगता है तो आगे से नहीं पहनेंगे। और राजस्थानी लुक में जैसे कि इसमें पल्लू आगे आ जाता है, उस तरीके से ट्राई कर लेंगे। तो चलिए फिर इस व्लॉग का हम एंड भी करेंगे, हम मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ में। तब तक के लिए bye and take care, thanks for watching. जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा।